Hello friend, welcome to my channel Drx Med. तो आज के Video में हम बात करेंगे DFO gel के बारे में। इसमें मैं आपको बताऊंगा इसका प्राइस, इसके यूजेस, कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट, इसको इस्तेमाल कैसे करना है और ये वर्क कैसे करता है, और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कुछ सेफ्टी एडवाइस। तो उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, Video को लाइक करें और Video को एंड तक देखना और कमेंट करके बताना कि Video कैसी लगी। तो दोस्तों चलते हैं डायरेक्ट Video की तरफ। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ इसका प्राइस। जैसे कि आप ये देख रहे हो, ये हमारी वन फोर्टी फाइव रुपीज़ की है और ये पचास ग्राम का एक जेल है और ये हमारी Ozone pharmaceutical private limited company की है। तो ये हमारी वन फोर्टी फाइव रुपीज़ की है और पचास ग्राम की है और ओजोन फार्मास्यूटिकल्स की है। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ इसके कुछ यूजेस। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ DFO gel का यूजेस क्या है। बेसिकली जो DFO gel का यूजेस है वो जो ये क्या करता है, अगर किसी प्रकार का दर्द हो, मतलब पेन हो रहा हो या सूजन आ रखी हो या इन्फ्लामेशन हो रखा हो, तो उसको ठीक करने में हमारा यूज़ किया जाता है DFO gel. दोस्तों किसी व्यक्ति को arthritis की प्रॉब्लम है, जैसे कि गठिया की प्रॉब्लम है, तो उस टाइम उसके जोड़ों में, घुटनों में बहुत ही दर्द होता है, तो उस समय भी हमारा DFO gel अप्लाई करते हैं, जिसकी वजह से जो दर्द हो रहा है वो कम हो जाता है और उसकी जो swelling है वो भी कम हो जाती है। तो दोस्तों ये हमारा arthritis में भी यूज़ किया जाता है। और दोस्तों यदि किसी व्यक्ति को कमर में दर्द हो रहा हो, मतलब lowbackpain में दर्द हो रहा हो, मतलब उसे सामान उठाने में या कुछ भी चीज़ उठाने में कमर में बहुत तेज़ दर्द होता है, तो उस समय भी हमारा जो DFO gel है वहाँ पर अप्लाई करा जाता है, जिसकी वजह से हमारा उसका दर्द है उसको भी कम करता है और वहाँ पर अगर swelling हो या इन्फ्लामेशन हो उसको भी ठीक करता है। और दोस्तों अगर कोई व्यक्ति बहुत देर तक मोबाइल चलाता हो या लैपटॉप चलाता हो, तो उसके जैसे जो उसकी गर्दन है एक ही साइड रहती है, तो उसके बाद उसमें दर्द होता है, तो उस समय भी हमारा DFO gel अप्लाई करते हैं नेक पर या गर्दन पर, जिससे क्या होता है जो दर्द है वो भी कम हो जाता है, अगर वहाँ पर इन्फ्लामेशन या swelling हो वो भी कम हो जाती है। और दोस्तों अगर किसी व्यक्ति के शोल्डर में दर्द हो, मतलब किसी को मतलब खिंचाव आ गया हो शोल्डर में, किसी चीज़ को फेंकने की वजह से दर्द हो गया हो, मतलब शोल्डर में किसी भी प्रकार से दर्द हो गया हो, तो उस समय भी हमारा DFO gel अप्लाई करते हैं शोल्डर पे, जिसकी वजह से जो इन्फ्लामेशन है और वहाँ पर जो दर्द हो रहा है दोनों को कम कर सके।
और दोस्तों अगर किसी को स्पोर्ट इंजरी हो रखी हो, मतलब खेल कूद के दौरान उसको इंजरी हो रखी हो कहीं भी, तो उस समय भी उसको बहुत ही दर्द होता है और वहाँ पर भी इन्फ्लामेशन हो जाती है और swelling सी हो जाती है, तो उस समय भी हमारा DFO gel अप्लाई किया जाता है उस एरिया पर। तो दोस्तों ओवरऑल यही है कि DFO gel हमारा दर्द को, swelling को और इन्फ्लामेशन को ठीक करता है। जैसे कि हमारा arthritis में दर्द हो गया हो, low back pain मतलब कमर का हो गया हो, neckpain मतलब गर्दन का हो गया हो, शोल्डर में, और क्या नाम है इंजरी मतलब sports injury में, तो यही सब है इसमें, उसी में यूज़ करा जाता है हमारा DFO gel. तो यही है पूरा यूजेस। अब मैं आपको बताता हूँ इसको इस्तेमाल कैसे करना है। जैसे कि दोस्तों मैं अपनी हर Video में बोलता हूँ, कोई भी मेडिसिन या मेडिसिन से रिलेटेड कुछ भी हो वो अपने Doctor या फार्मासिस्ट की एडवाइस से ही ज़रूर लेना। तो दोस्तों अब मैं बताता हूँ आपको कैसे इस्तेमाल करना है। अगर दोस्तों आपको शोल्डर में या आपके नी में, घुटनों में दर्द हो रहा हो तो आपको कुछ नहीं तो कुछ दिन में 3 बार लगाना पड़ेगा। दिन, दिन में 3 से 4 बार आपको उसको अप्लाई करना है, जिससे आपको वो रिलीफ मिल जाएगा। और अगर आपके मतलब नेक में, गर्दन में दर्द हो या कमर में, आपको भी वहाँ पर भी दिन में 3 से 4 बार अप्लाई करना है, सुबह, दोपहर, शाम और सोते टाइम पे। इससे क्या होगा, आपको जल्द ही आराम मिलेगा। तो दोस्तों यही है कि आपको कैसे इस्तेमाल करना है। अब मैं आपको बताता हूँ इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट। दोस्तों जो इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं, अगर आप इसको कुछ ज़्यादा ही अप्लाई कर लेते हो, मतलब आपको जितनी क्वांटिटी से ज़्यादा क्वांटिटी अप्लाई कर लेते हो उस एरिया में, तो आपको थोड़ी सी जलन मचने लगेगी और मतलब आपको जलन मचेगी, इरिटेशन सी होगी। तो यही है कुछ इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये कैसे वर्क करता है। दोस्तों जो हमारा DFO gel है उसमें जो कंटेंट्स है, जैसे diclofenac, Linseed oil और Methyl Salicylate एंड Menthol. दोस्तों जो इसमें diclofenac है वो क्या करता है, हमारा रिड्यूस मतलब इन्फ्लामेशन को कम कर देता है। और जबकि Methyl Salicylate और जो इसमें Methyl Salicylate एंड Menthol है वो क्या करता है, बिल्कुल डीप तक जाती है उस एरिया पे जहाँ पे हमें दर्द होता है, और उसके जो क्या करता है एनाल्जेसिक इफेक्ट दिखाता है, मतलब जो दर्द वर्द होता है उसको बिल्कुल कम कर देती है। और दोस्तों जो Linseed oil है वो हमारा एक लुब्रिकेंट का काम करता है कि जिस एरिया पे आपको अप्लाई करना है वहाँ पर ईजिली से अप्लाई हो सके। तो दोस्तों यही है इसका कि ये कैसे वर्क करता है। अब मैं आपको बताता हूँ कुछ कॉमन सेफ्टी एडवाइस। दोस्तों जो इसके कुछ कॉमन सेफ्टी एडवाइस है, अगर आपको कहीं चोट लगी हो, मतलब आपको कहीं वुंड सी हो और कटिंग एरिया हो या बर्निंग एरिया हो, उस एरिया पर अगर आप इसे अप्लाई करोगे तो आपको बहुत ही जलन मचेगी। तो आपको उस एरिया पे बिल्कुल अप्लाई नहीं करना है जहाँ पर आपको थोड़ा सा भी कटिंग हो या आपकी चोट हो या आपका जला हो, तो उस एरिया में आपको बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है ये DFO gel.
और दोस्तों अगर आप किसी बच्चे को मतलब सात साल से कम उम्र के बच्चे को अगर अप्लाई करना चाहते हो तो Doctor की एडवाइस ज़रूर लेना, क्योंकि Doctor आपको बता सकता है कि क्वांटिटी में कितने क्वांटिटी में उनको लगाना है। तो दोस्तों यही है ओवरऑल DFO gel के बारे में। अगर Video अच्छी लगी तो लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। बने रहना Drx Med के साथ।